हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है YouTube channel India old age में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम जैन धर्म की देन के बारे में पढ़ेंगे। तो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी कि जैन धर्म का भारतीय समाज पर, भारतीय संस्कृति पर क्या प्रभाव पड़ा और या फिर अपन कह सकते हैं कि जैन धर्म का क्या महत्व रहा। तो देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म है वह साहित्य के क्षेत्र, चाहे अपन लोग साहित्य का क्षेत्र ले लें, चित्रकला का क्षेत्र ले लें, स्थापत्य कला का क्षेत्र ले लें, या फिर हमारा भारतीय समाज ले लें, राजनीतिक क्षेत्र ले लें, सभी को किसी न किसी प्रकार से जैन धर्म ने प्रभावित जरूर किया। ठीक है, या फिर अपन दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि जैन धर्म से अपन लोगों ने क्या लिया, जैन धर्म का क्या प्रभाव हम लोगों पर पड़ा। तो देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म क्यों आया था? उस टाइम क्या था कि जो वैदिक काल था या जो ब्राह्मण धर्म था उनमें क्या आडंबर वगैरह खूब आ गए थे, लोग उनसे बहुत ज़्यादा परेशान थे। तो जैन धर्म एक सुधारवादी धर्म है। इसने यहाँ के जो यहाँ के जो हमारा ब्राह्मण धर्म वगैरह हैं उनमें जो बुराइयाँ थी उनको दूर करने के लिए जैन धर्म आया था। और जैन धर्म के जो वास्तविक संस्थापक हैं महावीर स्वामी, उन्होंने अपने शिक्षाओं के द्वारा और अपने उपदेशों के द्वारा यहाँ की जनता को जागृत किया था। तो यही बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो देखिएगा, जैन जैन धर्म है ये भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति को प्रभावित करने में बहुत हद तक सफल रहा है। जैन धर्म का भारत के कुछ भागों पर पर्याप्त प्रभाव पड़ा है और ये प्रभाव, ये जो क्षेत्र हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे जैन धर्म का महत्व है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी जैन धर्म है वह है साहित्य के क्षेत्र में जैन धर्म का क्या योगदान रहा। ठीक है, तो जैनियों की जो विशेष देन है वह साहित्य व कला के क्षेत्र में रही है। जैन विद्वानों ने विभिन्न कालों में लोक भाषाओं के माध्यम से अपनी कृतियों की रचना करके इनके विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। अब देखिए, प्राकृत, अपभ्रंश, कन्नड़, तमिल, तेलुगु आदि में जैन साहित्य लिखा गया है। ठीक है, प्राकृत भाषा को विकसित करने में भी जैन लेखकों के कार्य की सराहना हम कर सकते हैं। पूरे मध्यकाल में हेमचंद्र आदि विद्वानों ने काव्य, व्याकरण, ज्योतिष, छंदशास्त्र आदि विविध विषयों पर प्राकृत तथा अपभ्रंश भाषाओं में साहित्य लिखकर इनका बहुमुखी विकास किया। इसी प्रकार दक्षिण में कन्नड़ व तेलुगु में भी जैन जैनियों के साहित्य लिखे गए।
तमिल ग्रंथ कुरल के कुछ भाग भी जैनियों द्वारा रचे गए हैं। इसके अलावा कुछ जैन ग्रंथ संस्कृत में भी मिलते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो भी प्रादेशिक भाषाएँ हैं, उनका विकास जैनियों ने किया था, क्योंकि जैनी लोग जहाँ जहाँ भी गए थे और जहाँ जहाँ भी उन्होंने जैन धर्म का प्रचार किया था, वहाँ वहाँ पर उन्होंने अपने ग्रंथ वगैरह भी लिखे थे और वहाँ की भाषाओं में ही लिखे थे। तो प्रादेशिक भाषाओं का विकास भी जैनियों द्वारा किया गया। अब देखिए अगला जो है वह है चित्रकला का क्षेत्र। इस पर भी जैन धर्म का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, चित्रकला के क्षेत्र पर जैन धर्म का क्या प्रभाव पड़ा, हम उसके बारे में यहाँ पर देखेंगे। तो ग्यारहवीं तथा बारहवीं शताब्दी में जैन धर्म के मंदिरों पर चित्र बने, जिससे चित्रकला के इतिहास में नवीनता उत्पन्न हो गई। इन चित्रों में पच्चीकारी के कार्य का काम बहुत अच्छा था। चित्रकला का दर्शन हमें जैनियों की हस्तलिखित पुस्तकों में भी मिलता है, जिसमें चमकीले रंगों में चित्रों का बहुत महत्व है। पच्चीकारी का काम जो कि अनेक मंदिरों तथा गुफाओं में हुआ है, दर्शनीय है। जैनियों के तीर्थंकरों के चित्र सुंदर रंगों में सुशोभित हैं। जैन चित्र की मुख्य विशेषता सरलता है, क्योंकि जैनी लोग सरलता के प्रेमी थे और चित्रकला पर हिंदू शैली की छाप स्पष्ट दिखाई देती है, ठीक है। हस्तलिखित जैन ग्रंथों पर खींचे हुए चित्र पूर्व मध्ययुगीन चित्रकला के सुंदर नमूने हैं, ठीक है। तो चित्रकला पर बहुत प्रभाव पड़ा था जैन धर्म का, ठीक है। उसके बाद आता है स्थापत्य कला का क्षेत्र, जिस पर जैन धर्म का काफी प्रभाव पड़ा है। तो देखिए प्राचीन भारतीय कला और स्थापत्य कला को विकसित करने में जैनियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। जैनियों की जो कला है वह अद्वितीय और अनुप अनुपमीय है, ठीक है, बहुत ही सुंदर है। जैनियों द्वारा बनाई गई विशाल मूर्तियां बहुत ही सुंदर और विशाल हैं। मैसूर में अब तक सत्तर फीट की एक मूर्ति विद्यमान है। दिलवाड़ा के मंदिर आज भी जैन मंदिरों के सुंदर नमूने कहे जाते हैं। मध्य भारत, उड़ीसा, गुजरात, राजस्थान आदि से अनेक जैन मंदिर, मूर्तियां, गुहा स्थापत्य आदि के नमूने मिलते हैं। उड़ीसा की उदयगिरी पहाड़ी से अनेक जैन गुफाएं मिलती हैं, जैसे खजुराहो, सौराष्ट्र, राजस्थान, यहाँ से भी भव्य जैन मंदिर प्राप्त होते हैं।
खजुराहो में कई जैन तीर्थंकरों, देखो ये जो प्रश्न है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार पूछ लेते हैं कि भाई खजुराहो के जैन मंदिरों से कौन से तीर्थंकरों के मंदिर मिले हैं? पार्श्वनाथ और आदिनाथ इनके मंदिर मिले हैं। राजस्थान के आबू पर्वत पर निर्मित जैन मंदिर कला की दृष्टि से अति उत्कृष्ट हैं। कर्नाटक स्थित श्रवणबेलगोला नामक स्थान से भी कई जैन मंदिर मिलते हैं। अब देखिए जैन धर्म का भारतीय समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो जैन धर्म का भारतीय समाज पर गहरा प्रभाव पड़ा और जातीय प्रथा को आघात लगा। उस टाइम पे क्या है कि जातीय प्रथा थी बहुत ज़्यादा प्रचलन में थी और उस पर कुठाराघात जैन धर्म ने किया था। जाति पाति के बंधन को जैन धर्म ने ढीला कर दिया। ब्राह्मणों का आदर भी अब कम हो गया था, क्योंकि उस टाइम पे क्या था, ब्राह्मण लोग जो भी कहते थे लोगों को मानना पड़ता था। इसी इसी के विरोध में, ब्राह्मणों के विरोध में ही तो जैन धर्म ने अपनी आवाज़ उठाई थी। तो ब्राह्मणों का आदर कम होने लगा, जनता को अंधविश्वासों से हटाकर ठीक मार्ग पर खड़ा कर दिया गया, ठीक है। अब आता है राजनीतिक क्षेत्र पर जैन धर्म का क्या प्रभाव पड़ा। तो राजनीतिक क्षेत्र पर मतलब जैन धर्म है उसके कारण ही राजाओं के विचार हैं वो बदले थे। राजा जो अत्याचार प्रवृत्ति थी राजाओं की वो अब समाप्त हो गई थी। अब वो संपूर्ण जनता को अपनी संतान के रूप में देखते थे और दया वाली नीति राजाओं ने अपनाई थी, अर्थात गणतंत्र राज्यों की स्थापना हुई, ठीक है। तो राजनीतिक क्षेत्र पर भी काफ़ी विस्तृत प्रभाव जैन धर्म का पड़ा था। जैन धर्म ने लोगों में अहिंसा एवं सदाचार का प्रचार किया तथा संयमित जीवन व्यतीत करने का उपदेश दिया। अब देखिए, हमने आपको पहले भी बताया है कि जैन धर्म का एक सिद्धांत था स्यादवाद, जिसे अनेकांतवाद, सापेक्षवाद का सिद्धांत भी कहते हैं। ये सिद्धांत है, इसने विभिन्न मतों एवं संप्रदायों के बीच भेदभाव मिटाकर समन्वयवादी दृष्टिकोण अपनाने की दिशा में महत्वपूर्ण प्रयास किया था। ऐसा करके समन्वय एवं सहिष्णुता के भारतीय दृष्टिकोण को सुदृढ़ आधार प्रदान किया, ठीक है। इस प्रकार महावीर स्वामी की शिक्षाएं कुछ अंशों में आधुनिक युग में भी समान रूप से श्रद्धेय एवं अनुकरणीय हैं। तो मैं आपको यहाँ पर निष्कर्ष रूप पर आपको बता देती हूँ कि यदि आज भी हम जैन धर्म के सिद्धांतों का अनुकरण करें तो आपसी भेदभाव, धार्मिक कलह, और जो मतलब धार्मिक कलह है, आपसी भेदभाव है, ये बहुत सीमा तक दूर हो जाएँगे तथा संसार में शांति, बंधुत्व, प्रेम एवं सहिष्णुता का साम्राज्य स्थापित होगा। तो जो जैन धर्म है उसने हमें यही सिखाया है कि हमें हम सबको भेदभाव मिटाकर, जाति प्रथा को हटाकर हमें सबको मिलकर रहना है, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों, आज हमने यहाँ पर जैन धर्म ने जो हमें दिया है, जैन धर्म की जो देन है, जैन धर्म का जो महत्व है उसके बारे में पढ़ा। और इसी प्रकार से और भी नए वीडियोस देखने के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।